पाँच प्रकार की सेंसेस तो सबको पता है, फिर छठी इंद्री भी पता है, सिक्स्थ सेंस मालूम है ना? पाँच सेंसेस कौन सी हैं? आँखों से देखना, कानों से सुनना, टेस्ट करना जीभ से, स्मेल करना नाक से और स्किन से स्पर्श करना। ये पाँच सेंसर हैं जो ईश्वर ने हमें दे रखे हैं, जिनसे हम जगत को सेंस करते हैं। तो देखने के नौ अंदाज कौन से हैं, सूंघने के नौ अंदाज कौन से हैं, मंगल की खुशबू कैसी है, मंगल का टेस्ट कैसा है, ये पाँचों की पाँचों सेंसेस में नौ नौ प्लेनेट की कैटेगराइजेशन है जो मैं आपको सिखाऊँगा। किसको कैसा खाना टेस्टी लगता है, किसके लगन में कौन सा प्लेनेट है। केबी के लगन में मंगल और शुक्र है तो केबी को खूब तीखा अच्छा लगता है, शुक्र है तो चटपटा अच्छा लगता है। और फिर उसके बाद शुक्र पे गुरु का जो हिट है 120 डिग्री का, तो खाने के बाद मीठा भी चाहिए। हाँ देखो, मीठा जो है गुरु का है, क्योंकि गुरु वजन बढ़ाता है ना, और मीठा खाने से वजन बढ़ता है। तो मैं ये धीरे धीरे ये बारीकियों में तुम लोगों के साथ जाना चाहता हूं। पाँचों सेंसेस को प्लैनेट्स में कैसे कैटेगराइज करें, तो जगत में जो कुछ है ना वो मालूम पड़ने लगता है कौन से प्लेनेट का है, क्योंकि जगत का एक्सपीरियंस तो पाँच सेंसेस से ही होता है। और जो अनुभूति इन पाँच सेंसेस से नहीं होती परंतु सच होती है, और पहले कभी देखी भी नहीं है, सामने भी नहीं है, सुनाई नहीं दे रही, सूंघा नहीं जा सकता, स्पर्श नहीं किया जा सकता, पर फिर भी वो एक्यूरेट इंफॉर्मेशन को परसीव करने को सिक्स्थ सेंस यानी कि इंट्यूशन कहते हैं। दो सेंसेस और लगती हैं ज्योतिष में इन छह के अलावा, वो समझ लो। सेवंथ सेंस है कॉमन सेंस, समझ रहे हो ना? ये कॉमन सेंस बड़ी अनकॉमन है। सिक्स्थ सेंस तो अपन डेवलप कर देते हैं, ईश्वर ने दे ही रखी है, उसको थोड़ा नर्चर कर देते हैं। एडवांस कोर्स वाला तुम लोगों ने देखा है, तुम्हारे ट्रेनर्स कैसे करते हैं, कहाँ बैठे, कुछ भी कहीं का बता देते हैं। सिक्स्थ सेंस बड़ी मतलब इजी है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, थोड़ा सा योग की क्रियाएँ हैं उससे ये हो जाता है। पर ये सेवंथ सेंस जो है ना, जिसे कॉमन सेंस कहते हैं, इसका मुझे अभी तक कोई योग में कोई सूत्र मिला नहीं, और ज्योतिष में ये सबसे ज्यादा लगती है। और ये ना लगे तो आठवीं सेंस लगती है नॉन सेंस। तो ज्योतिष में दो ही सेंसेस का प्रयोग सबसे ज्यादा है, एक कॉमन सेंस और एक नॉन सेंस। तो कॉमन सेंस को क्लोजली डेवलप करने के लिए मैंने ये टेम्पलेट बनाए हैं कि बस ये भरते जाओ, फिल इन द ब्लैंक्स, और फिर उसको छोड़ दो थोड़े टाइम के लिए, आधा घंटा घंटा, उससे परे हट जाओ, फिर उसको उठा के पढ़ो तो रिलेट होने लगेगा।